हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे कि डायबिटीज़ में ब्लड शुगर लेवल बढ़ने पर किन सब्जियों का सेवन नहीं करना चाहिए। जी हाँ, शुगर कंट्रोल में नहीं रहती अगर, या फिर हमेशा बढ़ी रहती है, तो ऐसे में बेहद नुकसानदायक चार ऐसी सब्जियों के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं जिनका अगर आप रेगुलर सेवन करेंगे तो निश्चित रूप से आपको नुकसान होगा और डायबिटीज़ में आप मुसीबत में फंस सकते हैं। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि डायबिटीज़ में ब्लड शुगर लेवल को सही बनाए रखने के लिए आपको अपने खान-पान पर विशेष ध्यान देना चाहिए और अपने खान-पान में अच्छी सब्जियों का सेवन कीजिए, सही सब्जियों का सेवन कीजिए ताकि आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहे। लेकिन अगर आप सही सब्जियों का सेवन नहीं करते हैं, यानी ऐसी सब्जियां खाते हैं जो आपके डायबिटीज़ के लिए ठीक नहीं है, तो इससे आपकी मुसीबत बढ़ सकती है और कहीं ना कहीं आपका ब्लड शुगर लेवल भी अनियंत्रित रह सकता है। तो इसीलिए आज हम आपके लिए एक ख़ास जानकारी लेके आए हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कुछ ऐसी सब्जियों के बारे में कि जिन्हें आपको डायबिटीज़ में बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। तो इसमें सबसे पहले नंबर पर है आलू। और मैं आपको बताऊं कि वैसे तो आलू को सब्जियों का राजा कहा जाता है और इसमें पोषक तत्व भी भरपूर मात्रा में है, वैसे तो फ़ायदेमंद सब्जी है, लेकिन इसमें स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट काफ़ी ज़्यादा है, इसीलिए डायबिटीज़ के मरीजों के लिए आलू का सेवन सही नहीं माना गया। आलू की सब्जी के साथ साथ आप आलू से बनी सभी चीज़ें जैसे कि बर्गर, फ्रेंच फ्राइज़ या चिप्स का सेवन भी बिल्कुल अवॉइड कीजिए, क्योंकि ये निश्चित रूप से आपकी ब्लड शुगर लेवल बढ़ाने के लिए जिम्मेदार है। फिर एक दूसरी सब्जी है, उसका नाम है हरी मटर। और मैं आपको बताऊं कि हरी मटर को कार्बोहाइड्रेट और स्टार्च के रिच सोर्स के लिए जाना जाता है, यानी इसमें ये अधिक मात्रा में होती हैं दोनों चीज़ें। तो इसे ज़्यादा खाने से भी डायबिटीज़ के मरीजों के पाचन तंत्र पर विपरीत प्रभाव पड़ता है और इससे ब्लड शुगर लेवल भी तेज़ गति से बढ़ सकता है। तो ऐसे में आप हरी मटर का सेवन भी ना करें। फिर तीसरे नंबर पर है बीन्स। और मैं आपको बताऊं कि बीन्स भले ही मीठी ना हो लेकिन स्टार्च से भरी होती है, तो ऐसे में किसी भी स्थिति में डायबिटीज़ के मरीजों को हरी बीन्स की सब्जियों का सेवन नहीं करना चाहिए। वैसे तो ये हरी सब्जी है, लेकिन आप समझिए कि स्टार्च की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से इसे अवॉइड करना चाहिए। और अगर आप खाना भी चाहते हैं तो उबाल करके खाइए, सीमित मात्रा में खाइए, तभी ये आपको कम नुकसान करेंगी। फिर बात करें चौथे फूड आइटम की, तो यह है मक्का। और मैं आपको बताऊं कि मक्का खाने के भले ही बहुत फ़ायदे हों और ये बहुत ही स्वादिष्ट फूड आइटम हो, लेकिन डायबिटीज़ के मरीजों को इससे दूरी बना करके रखनी चाहिए। मैं आपको बताऊं कि आधे कप मक्का में ही करीब 21 ग्राम कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जो सेहत के लिए ठीक नहीं है। यानी मक्का या फिर मक्का से बने जो भी फूड आइटम है वो आपको डायबिटीज़ में नहीं खाने चाहिए, और ख़ास तौर पे तब तो बिल्कुल ही ना खाएं जब आपका ब्लड शुगर लेवल अनियंत्रित रहता हो।
तो ऐसे में ध्यान दीजिए और इन सब्जियों के सेवन से परहेज कीजिए जिसके बारे में हमने आज आपको बताया है। तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें। Thank you very much.